नमस्कार BCN News की प्रदेश की खबरों में मैं भाकिश्री आपका स्वाकत करती हूँ बढ़ते हैं खबरों क्यों फिर्जबाद के शिकोहबाद रोडवेज बस्ताइंड उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निकम कर्मचारी अधिकारी सयूत संकर्शम मोचा शिकोहब इस प्रदेशन में जमकर नारे बाजे की अपनी साथ सुत्रिय मांगों को लेकर कुछ रोड़ों पर पड़ी प्राइवेट वाहनों को लाइसेस देने का विरोध क्या है इसके साथ साथ कर्मचारी की वेतन में कटोती काभी विरोध क्या गया कर्मचारी की रोजी रूटी की समस्या खड़े होनी की आशंक चताई इस प्रदर्शन में संजे बाबू बखेल आलोक यातो नरिंद्र यातो अवनिंद्र यातो राधकुष्ण सुधिर यातो देश दिपक अर्जुन सिंग सुखबिर प्रबल किशोर राकेश सिंग आलोक यादो राजेद्र सिंग याद देविंद्र सिंग शिव कुमार यातो नसीम अली गुली उर्फ अवधिश कुमार अन्य अधिकारी कर्मचारी उपस्तित रहे शिगवाबाद डीपो कर्मचारी की द्वारा जानकर में बताया गया कि अगर हमारी समस्याव को नहीं सुना क्या और इसका निस्तारन नहीं क् आज काक्रम ये था कि संयुक्त मूर्चा के आवान पर परवें निगम से यह वगा है कि काली पट्टी बांदके एक तारीत लेके साथ तारीत तक हम लोग ब्रोज परसंद करेंगे जो हमारे राश्टी के तमार गया है उन पर प्राइवेट परमिट दे रहे हैं हमारे पच इन नियुस के लिए फिरोज अबास से रिहान अली की रिपूट सडग सुरक्षा महा के अंतर गया चात्र चात्राओं को डीपिया स्कूल यमूना पूरम बे यातायात नियुमों के संकेत वन नियुमों की ट्राफिक इंस्पेक्टर श्चोरिय कुमा निदी जानकारी बु सके इस अउसर पर टीस आई विजय पाल सेंग हेट कॉंस्टेपल बुपेंट चेकारा आधी मोचेत रहे बिसेन नियुस के लिए बुलन शहर से जाविद खान की रिपूट फरजी कॉल सिंटर चला कर ठगी करने वाले गिरों का हुआ परताफाश लखनों की साइबर आज ये तीन जाल साज को क्या की रफ्तार चेनाट की देवा रोड पर गो इंडिया नाम से चला रहे थी कॉल सेंटर चार शाते जाल साजों ने मिलकर बनाया था फेक कॉल सेंटर दिल्ली में बैट कर अमेर नामा की वक्त वरा संचालेत क्या जा रहा था यह कॉल सेंटर ज ठगी का शिकार बनाने के लें लुभाओं ने सपने देखकर फसाय जाता था अपनी चाल्बी। लॉक्डाउन के बाद से ही इस फेक कॉल सेंटर का इन अपराध्यू ने लखनों में किया था शिवारब। ठगी करने के बाद यहाँ जाल साज आपस में बाटिया करती थी ठगी की विरुपे। अभी हाली के दिनों में क्रेडिट कार्ड बनाने के नाप पर सिराज नावक ये वक से भी कीती ती सहजार की ठगी। शातिर जाल साजों ने SBI बैंक से संबधित वर्चूल नबर का कर्यते इस्तिमाद। लखनों की साइबर क्राइम से ले हसंकर स्थाना में दर्श हुई शिकात का खुला साख्या। बिसेन नियूस के लिए लखनों से वशिस चोबे की रिपूट। कबरिसान की जमिन पर कब्जा करने का आरूप लगा। दमपती ने छे बच्चों संग लगाई थी आग। आज एक और बच्ची की हुई मोद। कानपूर दिहात की मुसानगर में 28 जनवरी की राती में जमिन पर कब्जा करने का आरूप लगा। गुलफाम ने पत्नी और 6 बच्चों की संग आग लगा ली थी जिसमें 8 लोग गंबी रुप से जुलसे गया थे। सचना के बार मोकिप पर पहचे पुलिस कर्मियों डे सभी जुलसे लोगों को अजपिताल भिचवाया। वही आग से जुलसे लोगों को बचाने में थाने का एक सिपाई भी गंबी रुप से जुलस क्या था। वही जुल से लोगों का इलाज लखनों बे चल रहा है आज इलाज के दौरान कल एक बच्ची चांद तरा तीन वर्ष की मौत हो गई है और आज दूसरी बच्चे की इलाज के दौरान मौत हो गई वही घटना में बीचेपी निता ने कब्रिस्तान की जमीन पर कबजा ना करने की बात कही थी साथी बीचेपी निता ने उनके द्वारा जमीन खर्ट कर बनवाए जाने की बात कही थी जिसकी राज़स्वर टीम द्वारा जाच भी कराई गई थी बीचेपी निता ने इस घट को विदान सभा में उठाने की चेताव नी ती जिसमें अधिकार की मिली भकती मतला हमारा यह कि मरलब इस्टासन ने जहां भी अस्पताल में भर्ती किया गया है आकर उसका वहां इलाज हो रहा कि मौत का इलाज हो रहा दूसरी बात यह यहां पर जाने कि कोई भी कितना मरीज उसक ठस्क्त की जाने नीए जीटान अच्छ न बुरा कुछरी नहीं पथा कि कहां है या कौन एक दूसरे रह ने दिखेशन ने占ीच वही घटा की जानकरी पर शेत्रिय लोगों ने दुख चता है और न्याय दिलाने की बात कई है बिस्यन नियूज के लिए कानपुर देहा से रजा मुहम्मद की रिपोर्ट बिस्यन नियूज की प्रदेश की खबरों में फिला लिता ही अन्य खबरों से हम आपको योही रूपर रुकरवाते रहेंगे देखते रहें बिस्यन नियूज नमस्कार